Divya Sharma, www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Divya Sharma. आज मैं आपको बताने जा रही हूं एक पिंपल के लिए, चाहे वो हल्के दाग हो, चाहे वो गहरे दाग हो और चाहे पिंपल हो, इन तीनों के लिए सिर्फ एक ही ऐसा ट्रीटमेंट है जो अलग अलग टाइप से करना है। ये तो हम सब जानते हैं कि पिंपल को ठीक करने के लिए या फिर गहरे दागों को ठीक करने के लिए onion बहुत यूजफुल है, लेकिन ये चीज़ जानना भी बहुत ज़रूरी है कि इस onion को कितने टाइम के लिए अप्लाई करना है और किन चीज़ों के साथ मिक्स करके इन्हें अपने face पर अप्लाई करना है ताकि इसके बेनिफिट्स हमें डबल मिल सकें। तो इसके लिए हम ये जान सकते हैं कि इस जो पिंपल्स होते हैं, पिंपल्स के जो स्कार्स रह जाते हैं उनको हल्का, जो हल्के स्कार्स होते हैं उनको कैसे हटाएं और जो बहुत डार्क होते हैं उनको कैसे हटाएं, अगर अभी पिंपल निकल रहे हैं तो उनको कैसे रोकें। तो इन सब के बारे में जानकारी लेने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप इसके बारे में पूरी नॉलेज ले सकें और इसके सारे बेनिफिट्स आपको मिल सकें। सबसे पहले बात करते हैं आप जो हल्के दाग होते हैं उनको कैसे हटाया जाए onion के थ्रू। तो हल्के दागों को हटाने के लिए face से आपको क्या करना है, आधा चम्मच Onion जूस लेना है और आधा चम्मच ही आपको lemon जूस लेना है। एक चीज आपको बता दूं कि आप इसे स्टोर करके नहीं रख सकते और आपको दोनों चीजें फ्रेश ही मिक्स करनी होगी। ये नहीं है आप मिक्स करके रख दें और जब मतलब ये कहें कि आज भी अप्लाई कर लिया कल भी अप्लाई कर लिया, ऐसे नहीं, आप उसे तभी मिक्स करें और face पर अप्लाई करें। 20 मिनट के बाद फ्रेश वाटर से अपने face को वॉश करें। ऐसा करने से जो हल्के दाग होंगे, अगर आप रूटीन में ऐसे ही इस जो भी मटेरियल, जो भी मिक्सचर तैयार हुआ है इसे रूटीन में अगर अप्लाई करते हैं तो जो face के हल्के दाग होते हैं वो बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे। एक चीज और, ये बहुत इजी है और लेमन और जो onion है घर पे बहुत इजीली अवेलेबल भी हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं गहरे दागों के लिए। गहरे दागों को अपने face से छुड़ाने के लिए हमें क्या करना होगा, आधा चम्मच Onion जूस और आधा चम्मच आपको कर्ड लेनी है। इन दोनों को भी आप स्टोर करके नहीं रख सकते, इंस्टेंट ही आपको मिक्स करना होगा और 20 मिनट के लिए अपने face पर अप्लाई करके रखना होगा। 20 मिनट के बाद आप फ्रेश वाटर से अपने face को वॉश करें और फिर इसका रिफ्लेक्ट देखें। अगर आप रेगुलर इसे भी अप्लाई करते हैं, जिनके गहरे काले दाग पड़ गए हैं पिंपल से, वो बहुत जल्दी ठीक होने लगेंगे और ये रिजल्ट आपको खुद दिखेगा। आप पहले इसे अप्लाई करें, बाद में आप इसके रिजल्ट खुद जान जाएंगे। इसके बाद अपने बात करते हैं कि पिंपल्स निकल रहे हैं उसको कैसे ठीक करें ताकि उसके स्कार्स भी नहीं पड़े और पिंपल भी नहीं निकले। तो इसके लिए आपको चाहिए आधा चम्मच Onion जूस और आधा चम्मच ऑलिव ऑयल, इन दोनों को मिक्स करें। इनको भी आप स्टोर करके नहीं रख सकते क्योंकि onion के द्वारा जो भी पेस्ट या फिर मटेरियल तैयार होता है उसे स्टोर करके नहीं रखा जा सकता। आप इन दोनों को मिक्स करके आधा आधा चम्मच अपने face पर जहां भी मुहासे हैं, जितने भी एरिया पर हैं, वहां पर आप अप्लाई करें। 15 से 20 मिनट के बाद आप नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। ऐसा करने से अगर आप रेगुलर ऐसा ही करते हैं, जब भी आपको गहरे दाग हैं, हल्के दाग हैं या फिर पिंपल हैं, आप जो भी रेमेडी आपको लगती है कि हाँ आपको जो प्रॉब्लम है वो आप इस रेमेडी को फॉलो करें और अपने दागों और पिंपल से छुटकारा पाएं। एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, जिनको पिंपल ज़्यादा निकलते हैं वो 40 से 50 दिन, सिर्फ 40 से 50 दिन मॉर्निंग में एलोवेरा जूस ज़रूर पिएं। जिनको भी पिंपल निकलते हैं इससे ज़्यादा पीने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके पिंपल निकलने बंद हो जाएंगे। एक्सटर्नली तो ये काम करेगा और इंटरनली आगे से भी नहीं निकले तो वो एलोवेरा जूस आपको 40 से 50 दिन पीकर छोड़ दीजिए, उसके बाद आपको पिंपल निकलना बंद हो जाएंगे। अगर इस वीडियो के बारे में आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लिंक दिया हुआ है वेबसाइट का, वहां पर जाकर आप इस चीज़ के बारे में और नॉलेज ले सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स भी इसका ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स ले सकें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.